Hello everyone, तो आज हम सीखेंगे कि हम एक polynomial किस तरह से बनाएं, जब sum and product दे रखाओ तो जैसे आपके पास यह है sum और यह है product, आपको करना क्या होगा? आपको एक equation learn करने होगी, equation यह लिखरी होगी है, x square minus alpha plus beta x plus alpha beta तो यह equation अगर आपको learn होगी, इसमें यह values put करनी है, इससे यहां से हमें यह पता चल रहा है कि यह है alpha plus beta और यह होगा alpha beta, मतल़ यह sum है और यह product है, हमेशा ऐसा ही मिलेगा आपको वहाँ पे लिखा हुआ x square minus, alpha plus जो beta है, उसकी value है minus 1 upon 4, यहां value put कर देनी है plus, l4 beta की जो value है, वो है 1 upon 4, 1 upon 4 यहां लिख लेना है अब इसको solve करना है, x square minus minus हो गया, plus 1 upon 4, x plus 1 upon 4 LCM अगर हम लेते हैं, इसका तो 4 आएगा, यहां बनेगा 4 x square plus x plus 1 यह time उदर जाके 0 हो जाएगी, तो आपके पास equation बनी, 4 x square plus x plus 1 तो आपके पास यह given polynomial बना, जब आपके पास sum और product of its zeros given होंगे